नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हो Rohilogy. Essential of agriculture बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है agriculture ग्रेजुएट्स के लिए। कोई भी एग्जाम अगर हो रहा है, खास करके IBPS AFO, तो उसमें ऐसा माना जाता है कि जो भी इसमें कॉन्सेप्ट्स दिए हुए हैं यहाँ से ही वहाँ पे क्वेश्चंस होते हैं। तो आप बुक को पूरा पढ़िए, अच्छे से पढ़िए और MCQ आप यहाँ से कीजिए, क्योंकि पूरे टॉपिक का निचोड़ मैंने लाया है। अगर आप हर एक टॉपिक वाइज जाएंगे तो उसका पूरा MCQ मैंने तैयार किया है, जो भी पॉसिबल MCQ बनते हैं उसको मैंने बनाया है। तो आप कोशिश करें कि यहाँ से MCQ पढ़ें और क्वेश्चन का आंसर पहले खुद देने की कोशिश करें, उसके बाद मेरा आंसर देखें। पेज नंबर 573 पे MILK टेक्नोलॉजी दिया हुआ है, उस पर बेस्ड MCQ हम लोग आज डील करेंगे। चलिए, उसमें सबसे पहले MILK का डेफिनेशन दिया हुआ है। A whole fresh clean lacteal secretion, lacteal secretion को ही MILK बोलते हैं। Obtained by complete milking of one or more healthy animals. Healthy animals की बात की गई है, अगर डिजीज कंटेनिंग है तो वो हेल्दी MILK नहीं कहलाएगा या कंप्लीट अच्छा MILK नहीं कहलाएगा। Excluding that obtained within dash calving of animals is called milk. तो काविंग का पीरियड मतलब काविंग के कितने दिन पहले और काविंग के कितने दिन बाद का जो लैक्टियल सिक्रीशन होता है वो MILK कहलाता है, ये आपको बताना है। चलिए, इसका आंसर होगा option C, 15 days before and 5 days after. 15 दिन पहले, काविंग के 15 दिन पहले और काविंग के 5 दिन बाद का जो लैक्टियल सिक्रीशन होता है उसको MILK बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, काउ MILK में कैरोटीन के प्रेजेंस से कौन सा कलर आता है? जब भी हम लोग काउ MILK को बॉईल करते हैं तो देखते हैं आप उसमें कि ये yellow colour, light yellow colour contain करता है, इसलिए इसका कलर होगा लाइट येलो। वहीं पे अगर बफेलो, भैंस के दूध की अगर बात करें तो इसमें कैरोटीन का एब्सेंस होता है, तो कैरोटीन के एब्सेंस के कारण कौन सा कलर आता है? देखिए, कैरोटीन जहां भी प्रेजेंस होगा वो कोई ना कोई कलर लेगा, रेड लेगा, पिंक लेगा, येलो लेगा, कोई भी कलर लेगा। अगर होगा ही नहीं तो कोई भी कलर नहीं लेगा, इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन बी व्हाइट। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which chemical property of cow milk and buffalo milk is same? कौन सा केमिकल प्रॉपर्टी सेम होता है गाय और भैंस के दूध का? एसिडिटी स्लाइटली डिफरेंट होता है, स्पेसिफिक ग्रेविटी भी स्लाइटली डिफरेंट होता है, कलर तो परफेक्ट है कि दोनों का अलग होता है, एक का पेल येलो होता है, pale yellow sorry light yellow होता है और एक का व्हाइट होता है। तो बॉइलिंग पॉइंट जो है वो दोनों का सेम होता है।
अगला बात करें विस्कोसिटी की। Viscosity of milk is how much more और लेसर देन वाटर। वाटर से तुलना की गई है किसकी? MILK की। तो विस्कोसिटी कितना परसेंट ज़्यादा होता है, कितना टाइम्स ज़्यादा या कम होता है? तो देखिए विस्कोसिटी जो होता है वो MILK का वो वाटर से ज़्यादा ही होता है। तो कितना ज़्यादा, अगर ज़्यादा होता है तो ये लेस वाले दोनों ऑप्शन तो कट गए, तो इसका ऑप्शन होगा A 1.5 to 1.7 times more. Next question, which of the following statement is correct. इसमें चार स्टेटमेंट, तीन स्टेटमेंट लगभग दिए हुए हैं, आपको तीनों स्टेटमेंट को अच्छे से पढ़ना है। स्पेसिफिक ग्रेविटी की बात की गई है। चलिए इसका आंसर होगा option E, B and C. देखिए स्पेसिफिक ग्रेविटी जो होता है 16 डिग्री फारेनहाइट पे MILK का और फैट का वो डिफरेंट होता है। कितना होता है ये भी नीचे मैंने एक्सप्लेन किया है। एक का होता है 1.028 और फैट का होता है 0.93। ये क्वेश्चन IBPS AFO में भी पहले पूछा जा चुका है फैट को लेकर, तो इसका ऑप्शन होगा ई। अगला question, which of the following milk is more acidic in nature. सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन सा होता है? इसका आंसर होगा ई, सीप। सीप का जो एसिडिक कंटेंट होता है, पीएच होता है, बहुत कम होता है। यहाँ पे देखिए मैंने टेबल दिया है। ह्यूमंस की अगर बात करें तो 6 से 7 तक होता है। उसके बाद गोट की बात करें तो 6.28, बफेलो की बात करें तो 6.07 और काउ की बात करें तो 6.05। दोनों का लगभग सेम होता है काउ और बफेलो का। सीप का बहुत कम होता है 5.73। जितना पीएच कम होगा उतना एसिडिक होगा। अगला question, which of the following animals milk has maximum percent of water by weight. By weight maximum water किसके MILK में होता है? काउ के MILK में होता है, बफेलो में होता है, गोट में होता है, सीप में होता है या ह्यूमन में होता है? चलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, गोट। इसमें 88.5% होता है। बुक में अब अगर आप देखेंगे तो 87% दिया हुआ है। अगर आप नेट पे सर्च करेंगे, एग्जैक्ट देखेंगे तो वो आपको 88.5 मिलेगा। तो 88.5% इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे ज़्यादा फैट परसेंट किसमें होता है? सबसे ज़्यादा फैट, फैट परसेंट होता है सीप में। सीप में फैट परसेंट लगभग 8.5% होता है। चलिए प्रोटीन परसेंट किसमें सबसे ज़्यादा होता है ये आपको बताना है। बहुत ही अच्छे MCQ है, आप एक बार एनालाइज करके देखें, बहुत मज़ा आएगा आपको। ऐसे ही वीडियोस मैं लाता रहूँगा हर एक टॉपिक पे। जो भी टॉपिक आपको चाहिए आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। चलिए इसका आंसर होगा सीप। सीप में 4% प्रोटीन होता है, बाकी सब में 3 के आसपास होता है। लैक्टोज, लैक्टोज परसेंट सबसे ज़्यादा किस में होता है? काउ में, बफेलो में, गोट में, सीप में या किसी में भी नहीं? यह होता है बफेलो में 5.48, बाकी सब में 5 के आसपास होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एस परसेंट सबसे ज़्यादा किस में होता है? चलिए ये होता है काउ में, काउ में पॉइंट सेवन परसेंट एस होता है, बाकी सारे चीज सारे में कम ही होता है, ज़्यादा ही होता है। MILK में कोई भी चीज़ ज़्यादा नहीं है। चलिए अगला question, which of the following energy value of milk is same per gram. Energy value बात की गया है पर ग्राम। फैट एंड प्रोटीन का सेम होता है, प्रोटीन एंड लैक्टोज का सेम होता है, फैट एंड लैक्टोज का सेम होता है, लैक्टोज एंड प्रोटीन का सेम होता है। देखिए फैट की जहां तक बात करें इसका नाइन पॉइंट थ्री होता है एनर्जी वैल्यू। उसके बाद लैक्टोज और प्रोटीन की अगर बात करें तो दोनों का फोर पॉइंट वन होता है, इसलिए इसका आंसर होगा option D. Next question, which of the following has found lowest milk fat percent. सबसे कम MILK फैट परसेंट किस में होता है? चलिए इसका आंसर होगा option E, skimmed milk. Skimmed milk में पॉइंट फाइव परसेंट होता है। ये सब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Which of the following has found lowest milk S N F content. सबसे lowest milk S N F content किस में पाया जाता है, ये आपको बताना है। ये होता है क्रीम में सिक्स पॉइंट एट जीरो, बाकी बाकी सब में एट पॉइंट फाइव या नाइन के आसपास होता है। Which of the following has maximum milk fat percent. Maximum milk fat percent किस में होता है? यह होता है घी में, 99 से 99.5 परसेंट तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसका कॉन्सेप्ट थोड़ा सा देख ले हम लोग। क्रीम में जो होता है MILK फैट परसेंट वो 25 परसेंट होता है। टेबल बटर में अगर बात करें तो not not less than 80 percent, तो 80 परसेंट ज़्यादा होता है मगर 99 परसेंट तक नहीं होता। खोआ की अगर बात करें तो 37.1 परसेंट के आसपास इसमें MILK फैट परसेंट होता है। तो घी में सबसे ज़्यादा होता है, ऑलमोस्ट फैट ही होता है ये। Next question, which of the following in which of the following water is not more than point five percent. किसमें वाटर का जो परसेंटेज है वो पॉइंट फाइव परसेंट से ज़्यादा नहीं होता। देखिए गोट की अगर बात करें तो इसमें भी एटी एट के आसपास होता है वाटर परसेंट, काउ MILK में होता है, क्रीम में होता है, टेबल बटर में होता है, सब में होता है। घी में सबसे कम होता है, पॉइंट फाइव परसेंट से ज़्यादा नहीं होता, क्योंकि इसमें फैट ही सबसे ज़्यादा, नाइन्टी नाइन पॉइंट फाइव परसेंट तो आप फैट ही होता है, तो बाकी जो बचा वो क्या बचा, वाटर, तो वाटर पॉइंट फाइव परसेंट होता है।
चलिए आगे बात करते हैं, which of the following has same milk fat percent. Milk fat percent किसमें, इसमें से दो जो होगा जिसमें सेम होगा। इसमें ऑप्शन हमको लगता है थोड़ा सा गलत है। ऑप्शन इसमें यह होना चाहिए both A and B, recombined milk and TONNED MILK, ये दोनों में सेम होता है। कितना होता है? तीन परसेंट। ऑप्शन ई जो होना चाहिए ए एंड बी होना चाहिए, ये दोनों में होता है। तो चलिए अब MILK एसएनएफ से रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है वो समझते हैं। देखिए अगर आप चार्ट को ध्यान से देखेंगे, टोटल दस क्लासिफिकेशन किए गए हैं MILK के। मतलब MILK का जो प्रोडक्ट है, जस्ट लाइक जैसे SKIMMED MILK है, TONNED MILK है, इस तरह से जो क्लासिफिकेशन है इसमें टोटल दस है। उसको मैंने बहुत अच्छे से टेबल को पढ़ा और उसको जब कंबाइंड किया तो इस तरह से पैटर्न आ रहा है। Buffalo whole milk, goat milk, double toned milk, ये सब का जो MILK एसएनएफ कंटेंट होता है वो नाइन है। आप इस टेबल को पूरा रट जाएं। अगर इन तीनों में से अगर कोई पूछा है तो हमेशा इसका आंसर नाइन होगा। चार इसमें आ जा रहे हैं, टोटल सात है, दो इसमें है, एक है इसमें, टोटल दस हो जा रहे हैं। स्टैंडर्डाइज्ड MILK, रिकम्बाइंड MILK और TONNED MILK और काउ होल MILK, ये सब का अगर MILK एसएनएफ की बात करें तो एट पॉइंट फाइव होता है और ये तीन का नौ होता है, इसका एट पॉइंट फाइव होता है। सबसे लोवेस्ट एसएनएफ किसका होता है? क्रीम का होता है, जो होता है सिक्स पॉइंट एट, और सबसे हाईएस्ट होता है SKIMMED MILK का, जो है नाइन पॉइंट थ्री। अब देखिए यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट डेटा है कि हाईएस्ट एसएनएफ भी इसमें होता है और लोवेस्ट MILK फैट भी होता है। MILK फैट इसमें कितना है? जीरो पॉइंट फाइव परसेंट होता है और हाईएस्ट एसएनएफ होता है इसमें नाइन पॉइंट थ्री परसेंट। तो ये कंप्लीट चार्ट है, ये कॉन्सेप्ट आपको समझना चाहिए। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हैं, नहीं तो रोहिलॉजी ज्वाइन करें टेलीग्राम पे, वहाँ पे आपको ये इमेज मिल जाएगा। चलिए अब बढ़ते हैं नेक्स्ट MCQ की तरफ। Milk fat percent buffalo whole milk का कितना होता है? ये होता है सिक्स। आगे बात करते हैं पाश्चराइजेशन की। पाश्चराइजेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है MILK के लिए। आंसर करिए कौन सा आंसर होगा इसका। Pasteurization is done to kill which pathogenic and most of the non pathogenic bacteria. इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, क्लोस्ट्रीडियम बोटुलिनम। इसी को किल करने के लिए हम लोग पाश्चराइजेशन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पाश्चराइजेशन मेथड से है, तीन तरह के मेजर मेथड्स हैं। इसमें से पहला मेथड यहाँ पे मैं डिस्कस कर रहा हूँ, regarding low temperature low time pasteurization method, which of the following statement is are correct. चारों स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़िए और देखिए कौन सा स्टेटमेंट सही होगा।
इसका ऑप्शन ए होगा सही, exposure of milk at 61 to 63 degree Celsius for 30 minutes. लगभग आधे घंटे तक इकसठ से तिरसठ डिग्री सेल्सियस तक टेम्परेचर देकर हम लोग इसको पाश्चराइज करते हैं, वो कहलाता है L T L T, low temperature low time. अब आगे बात करते हैं H T S T, high temperature short time. इसके रिगार्डिंग जो स्टेटमेंट है कौन सा सही है? सारे में टेम्परेचर सेम है सारे ऑप्शन में, तो आपको बस टाइमिंग पे ध्यान देना है। पाँच सेकंड के लिए, दस सेकंड के लिए, पंद्रह सेकंड, बीस सेकंड और बारह सेकंड। कौन सा आंसर सही होगा? इसका ऑप्शन सी होगा सही। उसमें 61 टू 63 डिग्री सेल्सियस तक हम टेम्परेचर दे रहे थे और कितने के लिए था? तीस तीस मिनट के लिए था। ये है हमारा milk को हिट कर रहे हैं 73 डिग्री सेल्सियस पे just only for 15 second. Option C होगा इसका सही। चलिए अगला देखते हैं U H T, ultra high temperature pasteurization method का कौन सा स्टेटमेंट इसमें सही है? सारे स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ेंगे तो आपका एक भी क्वेश्चन एग्जाम से रिलेटेड नहीं छूटने वाला है। इसका आंसर होगा option E, A B and D. देखिए ए में क्या बोल रहा है, milk को हीट कर रहे हैं 148 डिग्री सेल्सियस पे एक से पाँच सेकंड के लिए, बिल्कुल सही है। अल्ट्रा हाई टेम्परेचर में ये काम करते हैं, जहां एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ाएं एक सौ उनचास डिग्री सेल्सियस किए मात्र पॉइंट फाइव सेकंड के लिए हिट करते हैं। ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल गलत है, इसमें टेम्परेचर तो सही है बट एक से दस सेकंड के लिए हिट नहीं करते हैं। डी में सही कहा गया है कि रैपिड कूलिंग किया जाता है दस डिग्री सेल्सियस या उससे कम टेम्परेचर देकर, तो ऑप्शन ई होगा सही answer. Next question, which of the following is enzyme rennet coagulated milk product? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, चीज। सिर्फ चीज ही है जो एंजाइम कोगुलेटेड प्रोडक्ट होता है। Next question, heat desiccated product कौन सा है इसमें से? इसका आंसर होगा option D, A B C, ये तीनों खोआ, पेड़ा, बर्फी हीट डेसिकेटेड प्रोडक्ट है। क्वेश्चन नंबर 26, milk से क्रीम को सेपरेट करने के मेथड को क्या बोलते हैं?
चलिए अब बढ़ते हैं आखिरी प्रश्न की तरफ जो सबसे इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट इसको कह सकते हैं। MILK से रिलेटेड टेस्ट का क्वेश्चन हमेशा आता है एग्जाम में और थोड़ा लेंदी क्वेश्चन दिया जाता है। ये टेस्ट का पूरा मेथड बताया गया है। मेथड नहीं कहें तो इसका क्या एडवांटेज है, क्यों टेस्ट ये किया जाता है। एक्चुअली जिसका पीएच 5.8 से कम होता है जिस MILK का, और जिसमें प्रोटीन लाइक कोलेस्ट्रॉल MILK ज़्यादा होता है, उसके लिए ये टेस्ट किया जाता है। तो आपको बताना है कि वो टेस्ट करने के लिए कौन सा टेस्ट किया जाता है। इसका ऑप्शन बी होगा right answer, clot on boiling test, COB test किया जाता है यह जानने के लिए कि इस MILK का पीएच अगर बहुत कम है कि इसमें प्रोटीन का परसेंटेज, कोलेस्ट्रॉल प्रोटीन का परसेंटेज ज़्यादा है। देखिए इस टेस्ट में होता क्या है कि MILK को एक स्पून पे लिया जाता है, थोड़ा सा सैंपल स्पून पे ले लिया जाता है और इसको हीट किया जाता है। अगर क्लॉटिंग हुआ, अगर क्लॉटिंग हुआ MILK का तो समझिए कि यह टेस्ट को फेल कर रहा है। और दूसरे तरीका से इसको टेस्ट ट्यूब में लेकर भी बॉयल किया जाता है, हीट किया जाता है। अगर क्लॉटिंग हुआ तो समझिए यह टेस्ट को फेल कर रहा है। ये है क्लॉट ऑन बॉइलिंग टेस्ट। इसका मेथड ये है, कॉन्सेप्ट अगर आप समझना चाहते हैं तो एक स्मॉल अमाउंट ऑफ MILK लिया जाता है स्पून में, टेस्ट ट्यूब में ले सकते हैं, सूटेबल कंटेनर में ले सकते हैं। अगर क्लॉटिंग हुआ तो यह टेस्ट को फेल कर रहा है। तो यह था complete concept regarding the milk testing और MILK से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस मैंने कवर किए हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ कमेंट करें और शेयर करें और हमें यह बताएं कि और भी टॉपिक्स पे वीडियो लाए जा सकते हैं। MCQ आपको कैसा लगा। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.